एक तरफ गाजा के रफा में हमास के खिलाफ बहुत बड़ी जंग शुरू हो चुकी है तो वहीं दूसरी तरफ उत्री इसराइल बॉर्डर पर आडियफ हिजबुला की काट नहीं निकाल पा रहा है हिजबुला लगातार इसराइली सेन चौकियों उसके टैंक और जासुसी उपकरणों पर मिसाइल ड्रोन और रॉकेट अटैक कर रहा है जिसकी वज़े से इसराइल को अर्बो डॉलर की चपत तुलग रही है साथ ही उसने अपने कई सेनिकों को भी खो दिया है और अब इसी कड़ी में हिजबुला ने एक बार फिर इसराइली सेना को चारों तरफ से घेर कर सिलसिलेवार तरीके से कई हमले किये है दरसल साथ मैं 2024 को हिजबुला ने सबसे पहले IDF की इफताह मिलिटरी बैरेक्स पर कई आत्मगाती ड्रोन से हमला किया और इसी दौरान हिजबुला के ड्रोन्स का एक जुंड दक्षिणी रैमनौट नफ्ताली बैरेक्स में इसराइल के एर डिफेंस सिस्टम आयन डोम पर तूट पड़ा जिसकी वज़े से आयन डोम की बैटरीस को भारी नुकसान हुआ है और इस हमले के बाद दोपहर करीब एक बच कर पंद्रे मिनट पर हिजबुला ने पहले तो इसराइली पैदल सेना की आवाजाही पर निगरानी रखी और इसके बाद जैसे ही वो अल रहब मिलिटरी साइट में बंकर में जाने लगा वैसे ही हिजबुला ने उनके उपर एंटी गाइड़ेड मिसाइल से हमला कर दिया हिजबुला का कहना है कि उसका हमला टार्गेट पर एकदम सटीक लगा है और इसके एक घंटे बाद हिजबुला ने फिर से AI सुमका मिलिटरी साइट पर IDF पर एक और हमला कर दिया हिजबुल्ला का कहना है कि ये इलाका कबजे वाले लेबनान के कफार चौबा हिल्स का है और इस हमले के बाद हिजबुल्ला ने बड़ी ही सूजबूच के साथ इसराइली सैनिकों पर एक और बड़ा हमला कर दिया दरसल यह हमला उन सैनिकों पर हुआ जो नफ्ताली बैरक्स में आयन दोम की बैटरी को चेक करने के लिए आये थे जो हिजबुला के हमलों में शाती ग्रस्त हुई थी हिजबुला के मुताबिक उसने यहां IDF के जवानों पर anti-tank guided missile से सीधा हमला किया है जिसमें कई इसराइली सैनिक या तो मारे गए हैं या फिर खायल हुए हैं और इस हमली के बाद हिजबुला यहीं नहीं रुका उसने जिबडीन military barracks पर करीब 3 बच कर 15 मिनट पर एक और हमला कर दिया अब आपको बता दे कि जिबडीन military सैन अड़े कबजे वाले शीबा फर्म्स में है और इस इलाके में मनारा सेटल्मेंट में हिजबुला ने इसराइली सैनिको के एक जमावडे पर दनादन गोले फायर कर दिये थे वही मेतुला सेटलमेंट में हिजबुला ने दो बिल्डिंग पर एरिस्ट्राइक की जिनका इस्तमाल इस्राइली सैनी को द्वारा किया जा रहा था हिजबुला का कहना है कि उसके लड़ाकों ने इस हमले के साथ ही मनारा सेटलमेंट में एक बिल्डिंग को तबाह कर दिया इस बिल्डिंग का इस्तमाल इसरैली सैनी को हिजबुला के खिलाब चासुसी में कर रहे थे और इसको लेकर हिजगुला का कहना है कि इस बिल्डिंग पर उसका हमला एकदम सटीक हुआ है जिसमें ये इमारत पूरी तरह से नश्ट हो गई है लेकिन इन हमलों के बीच बड़ा सवाल ये है कि जिस आक्रमक्ता के साथ हिजगुला उत्री इसरायल पर हमला कर रहा है उसे देखते हुए ऐसा लगता है कि उत्री इसरायल का शायद ही कोई ऐसा इलाका बचा हो जहां पर हिजगुला ने हमले ना किये हो और हिजगुला ने इन हमलों के बीच आईडियफ रफा में अपने मकसद में काम्याब हो पाएगी या नहीं ये भी अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है क्योंकि हिजगुला से निपटने के लिए इसरायल को अपनी सेने ताकत को दो फ्रंट में बाटना होगा पहली रफा में और दूसरी लेबनान बॉर्डर पर और दूसरी झाल ओड़ाई पर लाग को टूसरी बढ़ा से लेबना आप पर प्राएगग को दोस्तिए ताकत कर्या को दोस्तिए पागन अवागग को आप झाल झाल